नमश्कार दोस्तो खजूर को सुखा कर शुहारे बनाय जाते हैं क्या आप जानते हैं कि खजूर जादातर गर्म जगों पर पाया जाता है खजूर जदातर रेतिले और गर्म स्थानों में पाया जाता है खासत कर जहां पानी की कमी होती है शायद इसी वज़ा से इसकी ताछीर गर्म होती है इसलिए ठंड के मुसम में ये फल शरीर के लिए काफी फाइदे बन्स थाबित होता है लेकिन सर्वधियों में शुहारे को दूद के साथ मिलाकर पीने से इसके फाइदे और भी बढ़ जाते हैं खास दोर पर जो लोग बरी ठंड में काम से लोट कर आते हैं शुहारा विटामिन्स और मिनेरल्स जैसे की कैल्शियम, फाइबर, आइरन, जिंक, मैगनेशियम आदी से बरपूर होता है इसके अलावा दूद में शुहारों को उबाल कर पीने से कैंसर, दिल की बिमारियां और दुर्बलता जैसी समस्याओं से चुटकारा मिल जाता है पोटैशियम पाया जाता है जो कलिस्ट्रोल लेवल को कम करने में उप्योगी होते हैं जिससे दिल से संबंदित कई सारी समस्याओं को दूर्ब किया जा सकता है बच्चों की हड़ियों के लिए फाइदेमंद बटी उमर के बच्चों के मजबूत मासपेशियों और हड़ियों के लिए सर्दियों में बच्चों को दूद में बिगो कर शुहारा खिलाएं इसके अलावा इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होगी इस्तनपान के लिए सर्दियों में यदी मा दूद में शुहरा उबाल कर पीती है तो इससे उसके बच्चे को भी फाइदा होता है इससे दूद की मात्रा और गुनवता दोनों में इजाफा होता है छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम होने पर किसी भी तरह की दवा देने से बहतर है कि इस गरेलू नुस्खे को आजमा कर उन्हें पहले ही सर्दियों के लिए तयार रखा जाए साफ होती है आवाज जिन लोगों की आवाज साफ नहीं निकलती या आवाज में भारीपन आता हो वे लोग अगर रोज शुहारे को दूद में उबाल कर पीएं तो आवाज साफ होती है बस ये ध्यान रखें कि शुहारे वाला दूद पीने के बाद दो गंटे तक पानी ना पिएं कैल्शिम की पूर्ती करता है शुहारे खाकर गर्म दूद पीने से कैल्शिम की कमी से होने वाले रोग जैसे दान्तों की कमजोरी हट्टियों का गलना इत्यादी रुक जाते हैं इसके अलावा ये बलड प्रेशर वाले रोगियों के लिए फायदे मन्द होता है बिस्तर पर पेशाब शुहारे खाने से पेशाब का रोग दूर होता है बुड़ापे में जिन लोगों को बार बार पेशाब आता हो तो दिन में दो चुहारे खाने से लाब होगा शुहारे वाला दूद भी लाब कारी है यदि बच्चा बिस्तर पर पेशाब करता हो तो उसे भी रात को शुहारे वाला दूद पिलाएं स्पर्म काउंट बढ़ते हैं शुआरे वाला दूद स्वास्थेवर्द रखोता है पुरुषों को सर्दियों में इस दूद का सेवन करना चाहिए इस से में केल्शियम बरपूर मात्रा में मुझूद होते है इस ड्रिंक को पीने से पुरुषों का स्पर्म काउंट बढ़ता है ये दूद पुरुषों को भांजबन से बचाता है तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना बूलें सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर आए हमारे चैनल के लोगों पर क्लिक करें धन्यवाद